पूड़ी किसे पसंद नहीं होती, चाहे वो किसी भी एज के हों। तो आइए आज खास्ता करारे पूरी की रेसिपी को देखते हैं। तो देखा आपने कितनी खास्ता पूड़ी बनकर तैयार हुई है। और अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हैं तो आप सादे पूड़ी को छोड़ें और इस पालक पूरी को अपने फैमिली के लिए ज़रूर ट्राई करें।
Hello friends, welcome back to my channel. मैं नीतू स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल Nitu's homeworld में। तो आइए रेसिपी को शुरू करते हैं।
अगर ये मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो पालक पूरी बनाने के लिए सबसे पहले हमें पालक की ज़रूरत होगी। इस तरीके से मैंने फ्रेश पालक लिया है, तो ये तकरीबन मैंने 300 से 400 ग्राम लिया है। तो ये देखिए मैं यहाँ पर लीफ का यूज़ कर रही हूँ। तो इस तरीके से डंठल को साइड से तोड़ते हुए और इसको मैं एक साइड पे रख लूँगी। तो ये देखिए ये सारे पालक को अच्छे से तोड़कर अलग कर लिया है डंठल को। तो पालक की कटिंग होकर रेडी है। अब किसी भी बर्तन में चार कप की जितना पानी लेंगे और इसमें नमक डाल देंगे और इसको अच्छे से बॉईल कर लेंगे, यानी कि बॉइलिंग जो है बहुत ही अच्छे से आनी चाहिए। तो ये देखिए बॉइलिंग हो रही है। अब इसी स्टेज पर हम गैस को ऑफ कर देंगे और अब हम इसमें पालक को डालेंगे। तो ये प्रोसेस करने से क्या होता है ना कि पालक का जो कलर है वो बहुत ज़्यादा डार्क नहीं होगा। अगर आप चाहें तो इस डंठल को भी इस पालक में डाल सकते हैं, पालक वाले पानी में, बट आपको डंठल अगर डालेंगे तो थोड़ा ज़्यादा देर के लिए उसको छोड़ना। अब इस पालक को ढककर एक मिनट के लिए रख देंगे। अब एक मिक्सिंग बाउल में तकरीबन दो कप मैं यहाँ पर व्हीट फ्लोर ले रही हूँ, यानी गेहूँ का आटा। आप चाहें तो मैदा से भी बना सकते हैं। और अब मैं यहाँ पे कैरम सीड का यूज़ कर रही हूँ, यानी अजवाइन। इसको अच्छे से हाथों पर क्रश कर कर ही डालें, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। हींग डाल दें, नमक डाल दें। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे और इसको ड्राई में ही मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर हम आइए पालक को चेक कर लेते हैं। तो पालक हमारा रेडी है। अब इसको एक दूसरे बर्तन पे निकाल लेंगे और इस पालक को ठंडा होने देना। इट मीन्स कि इसका जो कुकिंग प्रोसेस है वो भी एकदम इसको लो कर देना है। तो इसको ठंडे पानी से दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लेंगे, या तो आप रनिंग टैप वाटर पर भी इसको अच्छे से वॉश कर सकते हैं ताकि इसका कुकिंग प्रोसेस लो हो सके। अब एक जार लेंगे और उसमें हम पालक को इसमें डाल देंगे। अब इसमें हम मिर्च और अदरक डालेंगे। तो इसमें आप मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। अब यहाँ पर हमारा पालक का पेस्ट बनकर रेडी है। इस आटे में हम इसको मिक्स कर देंगे। तो धीरे-धीरे कर कर ही ऐड करें ताकि आटा जो है गीला ना हो जाए। तो ये देखिए मैंने दो स्पून इसमें ऐड किया है। सारा पेस्ट डालने के बाद इस तरीके से जार में थोड़ा सा मैंने पानी डाल दिया है और इसी पानी से मैं डो को रेडी कर लूँगी। तो ये देखिए अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। इसी तरीके से पानी को स्प्रिंकल करते जाएं और मिक्स कर लेंगे। और इसको अब हम रेस्ट करेंगे एक वेट क्लोथ से, गीली कपड़े से 20 से 25 मिनट के लिए इसको ढक कर रख दें ताकि हमारा जो आटा है वो सूखे ना। अब इसको अच्छे से दोबारा से इसको मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर डो हमारा बनकर रेडी है।
अब हम यहाँ पर अपने हथेलियों पर घी को रब करेंगे और इस आटे से लोइयाँ बनाने के लिए इस तरीके से रोल कर ले सबसे पहले और एक बोर्ड पर रख देंगे और इसको कटिंग दे देंगे। तो कटिंग आप अपने शेप के अकॉर्डिंग दें कि आपको कितना बड़ा पूड़ी और छोटा पूड़ी चाहिए। तो मैंने इस तरीके का शेप दे दिया है। तो अब इस राउंड शेप को एक फ्लैट सरफेस पे रखें और हल्की से घी को लगाते हुए अब इसको हम बेल लेंगे। तो इस तरीके से हल्के हल्के प्रेस करते हुए हम राउंड शेप का सर्कल शेप में बना लेंगे। तो ये देखिए एक पूड़ी बनकर रेडी है। इसी तरीके से मैंने सारे पूड़ी को रेडी कर लिया है। अब एक कढ़ाई में घी को गर्म कर लेंगे। घी, तेल आप कुछ भी ले सकते हैं। तो ऑयल को आप चेक कर ले, टूथपिक डालकर या फिर आटे की छोटी सी गोली डालकर आप इसमें चेक कर सकते हैं कि तेल हमारा कितना गर्म है। इस तरीके से पूड़ी को डालते हुए हल्के हल्के हाथों से स्पैचुला को टच करेंगे पूड़ी को और ये देखिए पूड़ी हमारी फूल रही है और ऊपर से तेल को डालते जाएँ। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स हैं कि आप तेल को अपने स्पून से, स्पैचुला से ऊपर से डालेंगे तो पूड़ी हमारी बहुत ही करारी और खास्ता बनेगी। तो यहाँ पर एक पूड़ी बन गई है और ये देखिए मैं आपको दूसरी पूड़ी भी इसी तरीके से दिखा देती हूँ। देखिए मैंने स्पैचुला से ऑयल को उठाया और पूड़ी के ऊपर वाले भाग में डालते गई मैं ऑयल को। तो इस तरीके से उलट पलट करते हुए हमारी ये दूसरी पूड़ी भी रेडी है। तो मैं यहाँ पर एक बार में दो से तीन पूड़ी को तल लेती हूँ। तो आप अपने कढ़ाई में कितने आपके पूड़ियाँ अटती हैं, आप उसी के अकॉर्डिंग पूड़ी डालें। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल बटन को भी हिट करना ना भूलें ताकि मेरे न्यू रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके। तो ये देखिए यहाँ पर पूड़ियाँ बनकर रेडी हैं। तो मैंने इसको मिक्स वेज के साथ सर्व किया है। तो ये देखिए मैं एक पीस को इसको तोड़कर दिखा देती हूँ तो कितना ये क्रिस्पी बना है, ये आप देख रहे हैं ना। तो आप इसको सॉस के साथ, सब्जी के साथ, चटनी के साथ, चाय के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। इंजॉय करें, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।